हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि गर्मियों का सीज़न शुरू हो गया है तो Thandai पीना तो बनता है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी सी Thandai की रेसिपी लेके आई हूँ, जो स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है।
तो आइए अब हम इस हेल्दी और टेस्टी सी Thandai को बनाना शुरू करते हैं। इस Thandai को बनाने के लिए मैंने लिया है एक लीटर दूध। इस दूध में हम डालेंगे चार चम्मच चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस दूध को हम एक उबाल आने तक गर्म करेंगे और फिर कुछ देर तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा दूध ठंडा हो रहा है, तब तक मैंने लिए हैं एक Cup बादाम। इन्हें मैंने रात भर के लिए भिगो कर रख दिया था। इनका छिलका अलग करके हम मिक्सर जार में डालेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा Cup मगज़ के बीज और आधा Cup खसखस। इन्हें भी मैंने रात भर के लिए भिगो कर रख दिया था। रात भर भिगोने के बाद खसखस की तासीर ठंडी हो जाती है। साथ ही हम इसमें डालेंगे दो काली मिर्च और थोड़ी सी सौंफ और आठ से दस काजू। मैंने साबुत काजू लिए हैं, आप चाहें तो कतरन भी ले सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे चार से पाँच इलायची और थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा Cup पानी और फिर इसे बारीक पीस लेंगे। अब इस मिक्सचर को हम दूध में डालेंगे। दूध हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इस दूध को छान लेंगे। दूध को छानने के बाद इसे थोड़ा सा डेकोरेट करके सर्व कीजिए। हमारी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सी Thandai बनकर बिल्कुल तैयार है। ऐसी ही हेल्दी, टेस्टी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।